Hello guys, welcome to my channel Funda4All. इस वीडियो में हम algebra टॉपिक के वो सभी क्वेश्चंस देखेंगे जो कि बहुत ही आसान होते हैं और रेगुलरली एग्जाम में आते हैं, जिनको अगर आप करना सीख जाएं तो आपके जो छोटे एग्ज़ाम्स हैं या प्री लेवल के एग्ज़ाम्स हैं उसके सभी क्वेश्चंस आप आसानी से फटाफट यूं चुटकी बजाकर निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए, आपको वो सभी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो एग्ज़ाम में रेगुलरली पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? अगर x गिवन हो seven minus four root three जैसा कि यहाँ गिवन है और x plus one upon x की वैल्यू पूछी है, तो आप देखिए इस तरीके के क्वेश्चन में जिसमें जो x है जो कि एक इरेशनल फॉर्म में दे रखा है, रेशनल नंबर है, इसमें अगर इसे हम a कंसिडर करें और इसे कंसिडर करें b, और a स्क्वायर और b स्क्वायर का हम डिफरेंस चेक कर लें कि भाई a का स्क्वायर कितना हो रहा है, जैसे सेवन का square forty nine minus b four root three, four root three का स्क्वायर कितना हो जाएगा तो सिक्सटीन इंटू थ्री यानी फोर्टी एट। तो a square minus b square हमें देखना था, ये आ रहा है वन। तो अगर x जो गिवन है उसमें ए बी मान के हमने ए स्क्वायर बी स्क्वायर का डिफरेंस देखा, वो अगर आता है वन, तो इस केस में जो वन अपॉन एक्स अगर हम फाइंड करेंगे तो वो कितना आ जाएगा, वो हो जाएगा seven plus four root three. हमने x गिवन है और वन बाई एक्स हमने फाइंड कर लिया, तो x plus one upon x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो seven minus four root three plus seven plus four root three, minus four root three और plus four root three cancel हो जाएंगे, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी फोर्टीन। अब देखिए ये मैंने ये तो ट्रिक बता दी आपको कि भाई ऐसे ध्यान रखना है, देख के चेक कर लेना है। होता क्या है यहाँ पे, बेसिकली हमने इसका रैशनलाइजेशन किया, जो x हमें गिवन है seven minus four root three, इसको हमने seven minus four root plus four root three upon seven plus four root three यानी रैशनलाइज करके चेक किया। तो रैशनलाइज करने से ये a माइनस बी बन गया और ये a प्लस बी हो गया। A minus b into a plus b, a square minus b square हो गया। अगर ये वन हो जाता है तो ये अगर वन हो जाता है तो ये हो गया seven plus four root three, one upon में seven plus four root three, ये x हो गया, यानी कि x जो ये था ये इसे ये भी लिख सकते हैं। अगर x one by seven plus four root three है तो वन बाई एक्स क्या हो जाएगा, seven plus four root three.
तो सिंपल बनाने के लिए मतलब कैलकुलेशन ज़्यादा ना करनी हो, डायरेक्टली ए और बी स्क्वायर चेक कर लें, वन आता है तो हमें वन अपॉन एक्स मिल जाता है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हमने लिया है a by three equals to b by four equals to c by seven अगर है तो हमें a plus b plus c by c की वैल्यू फाइंड करनी है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो कैसे सॉल्व करेंगे? तो देखिए इसको सिंपली अगर हम करें तो a को थ्री, b को फोर, c को सेवन मान के भी कर सकते हैं। बट जो इसमें फंडा है वो ये है कि भाई ये तीनों आपस में इक्वल हैं, इसको आपने इक्विवेलेंट रखना है, इक्वल रखना है किसी कांस्टेंट के। जैसे मैं इसको अगर समथिंग के के इक्वल अगर कर लूँ तो यहाँ से मैं a को k के टर्म्स में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। क्या? A equals to three k। Similarly b कितना हो जाएगा फोर के और c कितना हो जाएगा सेवन के। तो मेरे पास इसकी वैल्यूज मिल जाएंगी कि भाई जो a है वो थ्री के मल्टीपल्स में है, थ्री इंटू के कुछ भी हो सकता है। b जो है वो फोर की मल्टीपल्स में है। इनको यहाँ पुट कर लें, three k plus four k plus seven k upon में सेवन के, तो हमें हमारा आंसर मिल जाएगा। ये सेवन के और सेवन के फोर्टीन के बाई सेवन के कितना हो जाएगा टू। तो इस जो हमसे पूछा था इसकी वैल्यू कितनी आ गई टू। तो इस तरीके से इन क्वेश्चनों को किया जाता है। अगला सवाल देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है ये। If two p by p square minus two p plus one equals to one upon four, जहाँ पे p जो है वो ज़ीरो नहीं हो सकता, find p plus one by p. Question कह रहा है, देख सकते हैं आप किस तरीके से दे रखा है। अगर इसको हम डायरेक्टली सॉल्व करें, क्रॉस मल्टीप्लाई करें, तो हमें जो इक्वेशन है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिलेगी, उसको सॉल्व करके p की वैल्यू निकालेंगे, फिर p plus one by p solve कर पाएंगे। तो इसको ऐसे ना करते हुए और क्या करें कि directly p plus one by p पे पहुंच जाएं। तो इस तरीके के क्वेश्चन में हम क्या करते हैं भाई, जो ये इक्वेशन गिवन है इसको आप देखिए डिनोमिनेटर को, यहाँ अगर p का डिवीज़न दिया जाए तो क्या होगा, p के डिवीजन से इसमें p plus one by p create हो सकता है। कैसे? अच्छा, यहाँ डिवीजन देंगे तो ऊपर भी डिवीजन देंगे, तो ये कुछ इस प्रकार हो जाएगा टू बाय, और ये p नीचे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा p square by p minus two p by p plus one by p.
तो इससे आप देख सकते हैं पी स्क्वायर से ये पी टाइम्स में चला जाएगा और ये बचेगा two by p minus two plus one by p equals to one by four. तो जो इक्वेशन इस प्रकार कुछ गिवन थी उसमें रिड्यू रिडक्शन के बाद two by p minus two plus one by p बचा और इसकी ही वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो अगर अब क्रॉस मल्टीप्लाई हम करते हैं तो ये eight equals to p minus two plus one by p बचेगा और p plus one by p जिसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है, इसको अगर एक तरफ रहने दें, माइनस टू इधर आ जाए तो इसकी वैल्यू आ जाती है टेन। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो आपने न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जो भी वेरिएबल है उसका डिवीजन देना है। अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है if a by one minus a plus b by one minus b plus c by one minus c equal है वन के, find the value of one by one minus a plus one by one minus b plus one by one minus c. अब आप इसे देखिए जो गिवन है और इसे ध्यान से देखिए जो हमें फाइंड करना है। तो इसमें अगर मैं ये जो टर्म है इसको देखूं और जो ये है, तो इसमें न्यूमरेटर में a है, यहाँ a नहीं है, वन है। इसमें न्यूमरेटर में b है, यहाँ नहीं है। इसमें न्यूमरेटर में c है, यहाँ नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चन में अब क्या करें? तो अगर a by one minus a को ध्यान से देखिए, इसको one by one minus a कैसे चेंज किया जा सकता है? तो अगर जो ये a है और यहाँ माइनस ए है, ये दोनों का आपस में इंटरेक्शन हो जाए तो ये जुड़ घट जाएगा, मतलब इसका प्लस का साइन है, इसका माइनस का साइन है, ये दोनों गायब हो जाएंगे, बचेगा वन। ऐसा कैसे हो सकता है? तो अगर इसमें वन ऐड किया जाए, वन ऐड किया जाए सिंपली, तो ये हो जाएगा a plus one minus a by one minus a, और इस a से ये a चला जाएगा, ये चेंज हो जाएगा one by one minus a में। सिमिलरली जो ये b है, इसमें यहाँ वन ऐड किया जाए तो ये इसमें चेंज हो जाएगा, और इस c में यहाँ वन ऐड किया जाए तो ये इसमें चेंज हो जाएगा one by one minus c में। तो हमने किया क्या, एक वन यहाँ ऐड किया, एक यहाँ, एक यहाँ, तीन मतलब प्लस थ्री हमने एल एच एस में कर दिया। इसको इक्वल बनाए रखने के लिए हम आर एच एस में भी प्लस थ्री कर दें। तो हमने अपने क्वेश्चन को स्विफ्टली चेंज कर लिया है। यहाँ पे इसकी वैल्यू हमें कितनी मिल गई, सिंपली कितना, फोर। तो इस तरीके से हम क्वेश्चनों को मोल्ड करेंगे ताकि क्वेश्चन हम जो पूछा हुआ है उस और जो गिवन है उसमें एक रिलेशन मिले और हमें हमारा आंसर मिल जाए।
अगला सवाल देखते हैं। Root seven minus two upon root seven plus two given है हमें किसके equal, a root seven plus b के। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करा जाएगा, हमें ए और बी की वैल्यू फाइंड करनी है। तो जो क्वेश्चन में लेफ्ट हैंड साइड में गिवन है और राइट हैंड साइड जिससे ये इक्वेट, इक्वेट हो रहा है, इसमें आप देखेंगे कि जो ये रूट, रूट की वैल्यू दोनों में सेम है, रूट सेवन है। तो अगर इसको ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ें तो हम इस ए और बी को बाय कंपैरिजन फाइंड कर सकते हैं। कैसे? तो पहले इसको करते हैं रैशनलाइज। रैशनलाइज कैसे करेंगे? तो रूट सेवन माइनस टू से इसके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो a minus b into a minus b, ये हो जाएगा a square minus b square, यानी seven minus two root seven into two plus four, और अपॉन में a minus b into a plus b, a square minus b square, यानी सेवन माइनस फोर, भाई रूट सेवन का स्क्वायर सेवन और टू का स्क्वायर फोर, तो सेवन माइनस फोर। ये इक्वेट करना है हमें, गिवन है मतलब कि ये a root seven plus b के बराबर है। अब आप देखेंगे सेवन माइनस फोर कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री, और ऊपर seven plus four eleven minus four root seven upon में हो गया थ्री, जो कि इक्वेट इक्वल है a root seven plus b के। अब ये जो थ्री डिवीजन में इसको कर देते हैं हम बा डिस्ट्रीब्यूट, तो ये हो जाएगा eleven by three minus four root three seven equals to a root seven plus b. तो अब जो ए और बी की वैल्यू निकालनी है, अब आप इसे देखिए और इसे ध्यान से देखिए, भाई रूट सेवन इसमें है और यहाँ रूट सेवन इसके साथ माइनस फोर बाई थ्री के साथ मल्टीप्लाई हो रखा है, प्लस बी प्लस का इलेवन बाई थ्री इधर है। तो इससे अगर इक्वेट करें तो ए और बी मिल जाएगा। कैसे? तो ए की वैल्यू हो गई minus four root three, no sorry minus four by three, और बी की वैल्यू क्या हो गई इलेवन बाई थ्री। तो इस तरीके से इन क्वेश्चनों को किया जाता है रैशनलाइज करके, अगर रूट सेम जो वैल्यू है और अगर थोड़ा बहुत चेंजेस भी है, मतलब जैसे रूट फोर्टीन होता तो भी हम इस तरीके से ही जाएंगे, फिर उसमें जो कॉमन निकलेगा वो अलग कर लेंगे, तो इस तरीके से इसको करेंगे। अगला सवाल देखिए, अब इसमें हमें x गिवन है और root x plus one by root x find करना है, और x भी जो है वो भाई रैशनल नंबर की फॉर्म में है। तो किस तरीके से किया जाए इसे, रूट एक्स कैसे निकाला जाए, फिर उसका रेसिप्रोकल यानी वन बाई रूट एक्स कैसे निकाला जाए। तो अब आप इसको ध्यान से अगर देखें तो seven minus four root three को हम कुछ इस प्रकार लिखेंगे, seven minus two into two into root three, भाई फोर रूट थ्री को इस तरीके से ब्रेक डाउन किया। इसको देखेंगे ध्यान से तो ये माइनस टू और ए और बी इसको लिखेंगे, इससे कंपेयर करेंगे तो हमें ए और बी मिलेगा।
टू और रूट थ्री की फॉर्म में। उसका इस्तेमाल करके देखेंगे कि क्या जो ये आगे सेवन है, इनका स्क्वायर ऐड करने पे क्या इसके इक्वल आ रहा है? तो बिल्कुल आ रहा है। टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर और रूट थ्री का square three, four plus three seven. तो ये क्या हो जाएगा? ये एक फॉर्मूला बन जाएगा। कैसे? तो अगर मैं टू का स्क्वायर प्लस रूट थ्री का स्क्वायर लिखूं सेवन को, सेवन की जगह पे ये रिप्लेस करूं और minus two into two into root three ये है ही, तो ये बन गया क्या? A square plus B square minus two A B, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बन गया ये। इसका फॉर्मूले का मतलब जो हमारा x है, जो seven minus four root three given है, ये किसके इक्वल हो गया? ये इक्वल हो गया आपके टू माइनस रूट थ्री के होल स्क्वायर के इक्वल। अब ये स्क्वायर अगर इधर लाया जाए या रूट निकाल लिया जाए x का, तो रूट ऑफ x कितना आ जाएगा? टू माइनस रूट थ्री। तो अब इससे हम डिड्यूस करके पहुंच गए हैं रूट एक्स के पास। रूट एक्स है two minus root three, one by root x कितना हो जाएगा? तो रेसिप्रोकल करेंगे, one by two minus root three हो जाएगा और फिर रैशनलाइज करेंगे। तो क्योंकि ए और बी जो है इसका स्क्वायर का अगर आप डिफरेंस देखें, टू और रूट थ्री के स्क्वायर का डिफरेंस कितना होगा? वन होगा। तो सिंपली अगर ए और बी के स्क्वायर का डिफरेंस वन होता है तो वन बाई रूट एक्स कितना हो जाएगा? साइन चेंज हो जाएगा, टू प्लस रूट थ्री हो जाएगा। तो अब हमारे पास रूट एक्स भी है, वन बाई रूट एक्स भी है, इन दोनों को क्या करना है? ऐड करना है, इसी की वैल्यू निकालनी है। ऐड करेंगे तो minus root three plus root three चला जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा टू प्लस टू यानी फोर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमें गिवन कि x plus one upon x three है, x की power six plus one by x की पावर सिक्स निकालना है। अब यहां से यहां का रास्ता कैसे तय होगा? तो पहले पहुंचेंगे हम x cube plus one upon x cube पे। तो यहां पे कैसे पहुंचते हैं? तो अगर x plus one upon x three है तो x cube plus one upon x cube क्या हो जाएगा? थ्री का cube minus three into three. भाई अगर x plus one upon x c है तो c का क्यूब माइनस थ्री सी, इस तरीके से x cube plus one upon x cube आ जाएगा। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी थ्री थ्री, ये हो गया ट्वेंटी सेवन माइनस नाइन यानी एटीन। यहां आ गए। यहां से अब यहां पहुंचना आसान है। कैसे? अब कर देंगे स्क्वायर बोथ साइड। स्क्वायर करेंगे तो x six plus one by x six plus two into x cube into one by x cube हो जाएगा ये, जो कि ये कट लेगा और इधर एटीन का स्क्वायर हो जाएगा, बोथ साइड स्क्वायर करेंगे तो ये आ गई वैल्यू कितनी, एटीन का स्क्वायर माइनस टू।
यानी 324 माइनस टू बोले तो 322। तो जब x की पावर सिक्स पे पहुंचना है तो देखिए पहले क्यूब करेंगे फिर उसका स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पहुंच जाएंगे। अगला सवाल देखिए, a plus one by a given है, a की power four plus one by a की पावर फोर फाइंड करना है। कैसे करेंगे? तो पहले पहुंचेंगे a square plus one by a square पे। यहाँ कैसे आएंगे? तो ये अगर c है तो c का स्क्वायर माइनस टू होगा ये, यानी sixteen minus two equals to fourteen. यहाँ पे आ गए। अब अगर इसका स्क्वायर करते हैं तो ये मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। कैसे? तो a की power four plus one by a की power four plus two into a square into one by a square हो जाएगा। जो टू इसका स्क्वायर करते वक्त एक्स्ट्रा बच के यहाँ जाके माइनस होता है, सिमिलरली वही टू यहाँ पे भी इधर जाके माइनस होगा और हमें इसकी वैल्यू मिल जाएगी। इस तरफ फोर्टीन था, फोर्टीन का स्क्वायर होगा, फोर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा वन नाइन सिक्स, ये प्लस टू इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो a four plus one by a four कितना आ गया इसका वैल्यू वन नाइन्टी फोर। अगला सवाल देखते हैं बोर्ड पर। A की power one by three given है इलेवन, फाइंड करना है a square minus three three one into a. कैसे करेंगे? तो a one by three eleven है तो a कितना हो जाएगा, बोथ साइड कर लेते हैं क्यूब, तो a की वैल्यू आ जाएगी इलेवन का क्यूब यानी one two one into eleven यानी वन थ्री थ्री वन। ये आ गया a। इसको देखते हैं, इसमें ले लेते हैं जो फाइंड करना है, इसमें जो भी कॉमन मिल रहा है उसे बाहर निकाल लें। जैसे a कॉमन है तो ये हो जाएगा a minus three three one, भाई इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। A हमने फाइंड कर लिया one three three one into bracket में one three three one minus three three one, तो ये तो बहुत ही ईजी हो गया भाई। देखने में लग रहा था कि बहुत कैलकुलेशन होने वाली है। इसको माइनस करेंगे हो जाएगा थाउजेंड, आंसर आ जाएगा वन थ्री थ्री वन और ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। अगला सवाल देखते हैं। X plus one by sixteen x given है one, sixty four x cube plus one by sixty four x cube find करना है। अब देखिए यहाँ अगर हम इसका डायरेक्टली क्यूब करते हैं तो हम यहाँ नहीं पहुँच पाएंगे, भाई सिक्सटीन का क्यूब कुछ और आएगा और यहाँ एक्स क्यूब रह जाएगा, तो यहाँ पहुँचना हो जाएगा नामुमकिन। अगर हम इसमें कुछ चेंजेस करें जो हमें गिवन है जिसके अकॉर्डिंगली ये मिल सके तो हमारा काम हो जाएगा, आसान हो जाएगा। कैसे? तो ये देखिए यहाँ है सिक्सटीन और ये जो सिक्सटी फोर एक्स क्यूब है इसमें जो सिक्सटी फोर है वो फोर का क्यूब है और यहाँ इसमें डिनोमिनेटर में भी सिक्सटी फोर है दूसरे टर्म में plus one by sixty four x cube और यहाँ है सिक्सटीन।
तो अगर इस एंड पे फोर आ जाए, बोथ एंड पे, मतलब यहाँ फोर एक्स हो जाए और यहाँ plus one by four x हो जाए, तो यहाँ पहुँचना आसान है। तो इसमें चेंज करते हैं, बोथ साइड हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे एल एच एस और आर एच एस को फोर से। तो ये इक्वेशन हो जाएगी four x plus one by four x equals to four. अब हम यहाँ से यहाँ पहुँच सकते हैं, कैसे? तो अब कर देते हैं क्यूब। क्यूब करेंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा sixty four x cube plus one by sixty four x cube equals to, तो भाई ए प्लस बी अगर गिवन है तो a cube plus b cube कैसे निकलता है, इसका क्यूब करेंगे four cube minus three into four, ऐसे ही आएगा। तो फोर का क्यूब कितना हो जाएगा, sixteen into four, sixty four minus three four यानी ट्वेल्व, ये हो जाएगा टू और फाइव, फिफ्टी टू। तो इसकी वैल्यू आ गई। तो इस तरीके से अगर क्वेश्चन में जो पूछा है, जो फाइनली डेस्टिन है, जहाँ पहुँचना है हमें, और जो गिवन है उसमें रिलेशन नहीं है, तो वहाँ रिलेशन भी बनाना पड़ता है। तो इस तरीके से रिलेट करके फिर वहाँ पहुँच जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। X square plus y square plus four x plus four y plus eight given है जीरो के इक्वल, एक्स प्लस वाई की वैल्यू निकालनी है। तो मतलब एक्स निकाल लें और वाई निकाल लें और उन्हें ऐड कर लें तो आंसर मिल जाएगा। अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, एक्स और वाई की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, तो आप इस इक्वेशन को ध्यान से देखिए जो हमें गिवन है। इसमें x square plus four x plus y square plus four y और प्लस में एट इक्वल है ज़ीरो के। मैंने इसमें थोड़ा स्पेस दिया है, क्यों दिया है, अभी इस स्पेस को फिल करेंगे कैसे, तो अगर a square plus two a b plus b square को देखें फॉर्मूले को, तो ए स्क्वायर मतलब जैसा कि एक्स स्क्वायर आप देख सकते हैं प्लस टू ए बी, तो ये जो फोर एक्स है इसको इससे अगर इक्वेट करें टू ए बी से, तो क्या होगा, इसको कैसे लिखेंगे, two into two into x, इस फोर एक्स को इस तरीके से लिख सकते हैं। तो इसका मतलब इससे अगर जब मैच करेंगे इसे टू ए और बी से, तो अगर एक्स ए है हमारा तो बी कितना हो जाएगा टू, और जो ये बी स्क्वायर बाद में है यानी टू का स्क्वायर, तो इसको पूरे को कंप्लीट करने के लिए मतलब इस फॉर्म में लाने के लिए बी स्क्वायर कितना होगा, फोर होना चाहिए, क्योंकि टू है बी हमारा, तो जो ये एट यहाँ बच रहा है, मतलब हमें दे रखा है कांस्टेंट जो है टर्म इसमें एट, इसको अगर ब्रेक डाउन करें कैसे, फोर प्लस फोर में, और इस फोर को मैं यहाँ लिखूं और जो बचा हुआ फोर है, क्योंकि ये भी बिल्कुल सेम है y square plus four y, भाई इसका जो कोफिशिएंट है इसी के जैसे है, तो बचा हुआ फोर हम यहाँ लिख देते हैं। X square plus four x plus four plus y square plus four y plus four, ये जो गिवन इक्वेशन थी इस तरीके से टूट गई। हमने किस तरीके से b की वैल्यू डिफाइन की ये आप देख सकते हैं इससे कंपेयर करके। तो ये बन गए हमारे क्या फॉर्मूलाज, किसके, तो x प्लस टू का होल स्क्वायर हो गया ये, और सिमिलरली ये हो गया y प्लस टू का होल स्क्वायर जो कि इक्वल है ज़ीरो के। अब आप देखिए दो पॉजिटिव टर्म्स ऐड होके ज़ीरो हो रहे हैं। ऐसा कब होगा? जब ये दोनों ही, मतलब ये जी, ये भी ज़ीरो हो और ये भी ज़ीरो हो, ज़ीरो प्लस ज़ीरो ही ज़ीरो हो सकता है। दो पॉजिटिव टर्म्स ऐड होके ज़ीरो तो होने से रहे, तभी होगा जब ये ज़ीरो होगा। तो इसको हम क्या करेंगे, ज़ीरो से इक्वेट करेंगे और सिमिलरली इसे ज़ीरो से इक्वेट करेंगे। यहाँ से हमें मिलेगी वैल्यू x की और y की। X और y की वैल्यू आ गई जो फाइंड करना था, तो minus two plus minus two ये कितना हो जाएगा, माइनस फोर। तो हमारा आंसर हो जाएगा माइनस फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। X प्लस वाई गिवन है टू जेड के बराबर, x by x minus z plus z by y minus z की वैल्यू फाइंड करनी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान क्वेश्चन है जो कि बार बार पूछा जाता है एग्जाम में। कैसे सॉल्व करेंगे इसे, तो देखिए जो ये जो पूछा है हमसे इसके डिनोमिनेटर्स को देखिए, इसमें है x माइनस जेड और y माइनस जेड, और जो गिवन है x प्लस वाई बराबर टू जेड, तो क्या इससे इनमें कोई रिलेशन मिल सकता है? बिल्कुल मिल सकता है। तो x प्लस वाई जो है ये टू जेड यानी z प्लस जेड के इक्वल है। ऐसे आगे बढ़ेंगे इसमें हम, यहाँ से रिलेशन फाइंड करेंगे कैसे, तो x माइनस जेड जो है ये z माइनस वाई के बराबर हो जाएगा, हो जाएगा। इसी चीज का यहाँ पे इस्तेमाल हो रखा है। देखिए x माइनस जेड है इसमें जो हमें फाइंड करना है। यहाँ ले लेते हैं रिप्लेसमेंट, x माइनस जेड की जगह लिख देते हैं z माइनस वाई। अब ये z माइनस वाई हो गया, ये है y माइनस जेड, दोनों टर्म्स दोनों में सेम हो चुके हैं, जो वेरिएबल्स यूज्ड हैं यहाँ z y है, यहाँ भी y z है, बट इनका साइन डिफरेंट है। तो इसको कैसे सेम करें ताकि डिनोमिनेटर बिल्कुल सेम हो जाए, तो इसमें से ले लेंगे माइनस कॉमन, वो माइनस इस प्लस को बना देगा माइनस, और ये हो जाएगा z by z minus y।
दोनों का डिनोमिनेटर सेम हो गया। अब ये सिंपली माइनस हो जाएगा, ये हो जाएगा x minus z by z minus y, जहाँ पे x माइनस जेड जो है वो z माइनस वाई के इक्वल है, तो ये हो जाएगा z minus y by z minus y यानी वन। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी जो हमें फाइंड करना था कितना, वन। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन है a square plus b square equals to five a b, ये गिवन है, इसकी वैल्यू निकालनी है। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसे? तो जो गिवन है उसी का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पहुँचने के लिए, और इस तरीके से कि भाई ए बाई बी के रूप में ही हमें ये जो गिवन है ये चेंज हो जाए, फिर हम स्क्वायरिंग करके आंसर फाइंड कर लें। तो इस तरीके से इसमें मोल्डिंग करनी होगी। तो गिवन को देखिए मैं क्या करूं, यहाँ से मैं ए बाई बी लाने की कोशिश करता हूँ। कैसे? तो बोथ साइड आप देख रहे हैं ए बी मल्टी, इधर ए बी जो है ये एक तरीके से एक्स्ट्रा में है, इस ए बी को बोथ साइड डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो ये ए बी से ए बी चला जाएगा, तो इधर हो जाएगा फाइव और ये ए बी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो जब यहाँ आएगा तो a square by A b हो जाएगा ए बाई बी प्लस इसके साथ जब आएगा तो b square by A b हो जाएगा बी बाई ए। देख रहे हैं आप, ए बाई बी और बी बाई ए मिल गया फाइव। हमें क्या फाइंड करना है, a square by b square plus b square by a square. अब कर देते हैं बोथ साइड स्क्वायरिंग। स्क्वायरिंग कर दें तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव इक्वल इधर a square by b square plus b square by a square plus two into a by b into b by a, जो कि सॉल्व होके टू दे देगा। और ये टू एक्स्ट्रा है इधर क्योंकि हमें सिर्फ इसकी वैल्यू निकालनी है, इसको भेज देते हैं उधर, तो माइनस होके ट्वेंटी फाइव में से आंसर आ जाएगा ट्वेंटी थ्री। अगला सवाल देखते हैं। ए गिवन है x by x plus y, b given है y by x minus y, find करना है ए बी अपॉन में ए प्लस बी। तो कैसे आगे बढ़ें इसमें, किस तरीके से आगे जाएंगे तो इसका आंसर हमें मिल जाएगा। तो देखिए सिंपली ए बी को अगर एक बार देख लें, जैसा कि पूछा हुआ है A b by a plus b, तो क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई, एक्स इंटू वाई और अपॉन में x plus y into x minus y ये हो जाएगा। ये तो फर्स्ट केस जो न्यूमरेटर है ये हो गया। और ए प्लस बी को अगर देख लें लगे हाथ तो ये कितना हो जाएगा भाई, इन दोनों के बीच में यहाँ प्लस का साइन आएगा तो न्यूमरे जो डिनोमिनेटर है वो यही हो जाएगा x plus y into x minus y, बिल्कुल इसके जैसा सेम। और ऊपर प्लस के साइन के साथ आगे बढ़ेंगे तो x into x minus y हो जाएगा और प्लस y into x plus y हो जाएगा, ये हो जाएगा। और इन दोनों को डिवाइड करना है हमने, तो देखिए ये तो चला गया, ये हो गया एक्स वाई बाई में, इसको अगर देखें तो x into x minus y यानी x square minus x y और plus y into x into plus y, तो y x plus y square, तो माइनस एक्स वाई और प्लस वाई एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर आ गया हमारा। ये तो बहुत ही आसान हो गया, x y by x square plus y square, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही आसान है। X की वैल्यू है four a b by a plus b, ये हमें गिवन है। फाइंड करना है x plus two a by x minus two a plus x plus two b upon x minus two b. देखने में बहुत ही बड़ा है ये क्वेश्चन, बट उतना ही सिंपल है। कैसे? तो देखिए जो गिवन है और जो फाइंड करना है उसमें हम पहले रिलेशन ढूंढेंगे और फिर इसको सॉल्व करेंगे। तो जो ये फोर ए बी गिवन है पहले इसको देख लें, और ये जो two a x plus two a और एक्स माइनस टू ए हमें फाइंड करना है इसको देखें। तो क्या कर सकते हैं हम, फोर ए बी को लिख सकते हैं two a into two b upon a plus b, जो कि इक्वल है एक्स के। और इस टू ए को जो यहाँ मल्टीप्लाई में है इसको भेज दें इधर, तो x by two a equal हो जाएगा two b by a plus b के। अब आप देखें जो हमने इसको सॉल्व करके जो हम यहाँ पहुँचे हैं, इसमें अगर हम कंपोनेंडो डिविडेंडो का इस्तेमाल करते हैं तो हम इसकी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। कैसे? तो ये हो जाएगा x plus two a by x minus two a, अगर हम कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दें, और आर एच एस में हो जाएगा three b plus a upon में two b minus a plus b, तो ये हो जाएगा बी माइनस ए। इसकी वैल्यू हमने फाइंड कर ली x plus two a by x minus two a की। सिमिलरली अगर हम x plus two b upon x minus two b की तरफ जाएं तो जैसे अभी हमने x by two a find किया, उसी तरीके से x बाई टू बी अगर ले आएँ तो ये हो जाएगा two a by a plus b के बराबर। और इसको आगे बढ़ाएंगे, कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे, जो कि हमने नंबर सिस्टम में इसकी सीरीज बता रखी है, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं कंपोनेंडो डिविडेंडो किस तरीके से होता है। तो x plus two b by x minus two b हम कैसे फाइंड कर लेंगे, क्या आ जाएगा ये, ये हो जाएगा three a plus b upon में, अब देखिए यहाँ b माइनस ए है, यहाँ पे अब a प्लस बी है और ऊपर टू ए है, तो ये हो जाएगा a माइनस बी।
इसकी वैल्यू भी आ गई। इन दोनों को अपन ने क्या करना है, सिंपली ऐड करना है, आंसर मिल जाएगा। तो ऐड करते हैं three b plus a upon b minus a, ये है, इसमें ऐड करना है इसे plus three a plus b upon a minus b को। अब कैसे ऐड होगा, तो दोनों का जो डिनोमिनेटर है वो लगभग सेम है, बस साइन का फर्क है। तो साइन इसमें से मैं साइन कॉमन ले लेता हूँ, माइनस माइनस कॉमन लेंगे तो जो ये प्लस है ये माइनस का बन जाएगा और यहाँ जो भी प्लस का है वो माइनस का हो जाएगा, माइनस वाला प्लस का हो जाएगा। तो a माइनस बी को मैं b माइनस ए लिख सकता हूँ। तो क्योंकि डिनोमिनेटर दोनों का सेम हो गया है तो सिंपली ये हो जाएगा b माइनस ए नीचे और ऊपर three b plus a minus, अब माइनस इसमें जाएगा तो थ्री ए और माइनस बी। ये फाइनली सॉल्व होके three b minus b two b और plus a minus three a two a, two b minus two a upon में बी माइनस ए, ऊपर से अगर हम टू कॉमन ले लें तो बी माइनस ए ऊपर बचेगा और नीचे बी माइनस ए, ये इसको डिवाइड कर देगा, तो इसका आंसर आ जाएगा कितना, टू। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेंगे। तो दोस्तों ये थे सभी क्वेश्चंस। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एडवांस्ड क्वेश्चनों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।